तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि शमीर अबबाशा कुछ ना कुछ नया करते ही रहते हैं अब वो क्या करने वाली हैं और गुवर्मेंट की किस हरकत पे हमजा भटी को गुस्सा आ गया और क्या इससे फरक पड़ता है और क्या बड़े बड़े टिक्टोकर्स जैसे के नदीम नानी वाला स्कैमर्स हैं इस तरह उसना कि काफी जदा अमेजिंग न्यूजे में आप आप लोग यह दे वीडियो के अंट तक लाजमी देखना खुश आमिदीदो सलाम मैं हुमिटिफाइड और आज हम बात करने में हैं सब से पहले शामीर अबबाश शा के बारे म तो गाइस हमारी गेमिग वीडियो अने लगी है टेकन 8 की यो अबबाइड भाई प्रो प्लेयर ऑफ टेकन 7 तो काफी क्लाबरेशन आएंगी गेमिग वीडियो पर हमारी गेमिग चैनल पर तो आप का एकना जाहिए बाईग यह आग यह एक्साइट एड़ यह एक्साइड आगे हम बात कर लेते हैं हमजा भटी से रिलेटे तो हाल ही में हमजा भटी ने अपनी इंस्टा स्टोरीज पर कुछ बातें की जिसके अंदर वो काफी ज्यादा डिसपॉइंटे नजर आय थे पाकिस्तानी गवर्मेंट के प्रोसीजर को लेकर जिसमें उनके मताबिक और अब वो यृवर्मने के साथ वहां पाकिस्तानी गवर्म्न अधारे के साथ कम निए ये मनुसमारा मेरा आइब इसको मैं उनका कराना था पिडिए कराना भूल अब मैंने इनकी वेब सीट पर ट्राइ की जहां पे ने पैसे देने थे बहां पर व वो सो Pharise knocking Hey Efendi निन भ भू मुझे एक लाट सतर देने में मसला नहीं मुझे यह पताओ मैं लॉग इन कैसे करूँ इसका पीटी अटाइस देने के लिए अच्छा भई सौफ़ अपडेट वे रहा हो चुक है उसकी रीजन यह है कि पीटी अवाले टेंड आओ टो बी रिली नाइस पीपल उन्होंने पचान पचान भी लिया बड़ अच्छी तरीके से टीड भी किया लेकन यार बात मेरे भी वालेट रही इसकी रीजन यह है कि यह बात सब को पत किया सेंज बनती है पता है वो चेंज नहीं होगा राइट मैं मैं कभी बड़ दार सोचता यह हूं कि यह तो चलो मैं भी इसलामबाद में फैर रहा हूं अकर इस तरह कोई काम आपका खुदाना खासा किसी पाकिस्तान में किसी कजबे में आप रहते हों किसी गाउं में रह कर दी यह कहकर के तलहा रिव्यूज ने उन्हें कॉल करके थ्रेट किया है जिस पर तलहा रिव्यूज ने एक वीडियो अप्लोड की जिसमें उन्हें यह बताया कि वह यह सब अपने शोपीफाय कोर्स बेचने के लिए कर रहे हैं जिसमें एक फीसद भी सचाई नहीं है ज कि रीजन पता किया जो उसने पुली स्टेशन में बताई है कि मैंने इस बंदे को को पॉल करके थ्रेट किया है मस्तजोग मरण अब बैसे वह एक अप्लिकेशन है लेकिन मुझे का यह किया कि अगर मैं पुली स्टेशन ना आया तो मेरे उपर एफ आई आर भी हो सकती है पता नहीं केड़े करें मुकदमें लगने ने खैर अब मैंने किया क्या आप लोगों को पता होगा कि यार मैं टेक वीडियो बनाता हूँ और मैं इसले 5 साल से यूटीव पर टेक वीडियो बना रहा तो उसके बाद में टिक टॉक पर आया तो मामला सारा क्या है मैंने हमेशा शुरू से लेकि आज तक अपनी अवां को सच बताया कोई फून है कोई गैजट है अब नदीम नानी वाले का फड़ा मेरे साथ क्या था इसका फड़ा मेरे साथ कोई भी नी था ठीक है मैंने अनसली को एक्सपोस किया जो कोर्स बेज र तो आगे हम बात कर लेते हैं आसिम अजिर और तलहा अंजिम के बारे में तो आप सब जानते होंगे कि एलेक्शन करीब हैं और बहुत से सोचल मीडिया सेलेबरिटीज अपनी दिल की बातें खोल खोल कर बयान कर रहे हैं जैसे कि इमरान खान को सपोर्ट करते हुए आसिम वज़र कहते हैं इस पीपल वर्सिज दा सिस्टम नाओ थे कन बैन एवरिधिंग बट नोट वार हार्ट सेज फ्लीज फाइंड आउड यूर कंस्टिट्वेंसी एंड वोट पता तो चल गया होगा किसको करना है अब तक पाकिस्तानियों वी नीड तो शो देम दब पावर बाकी सब छोड़ो ये खुबसूरत बहुत है इतना खुबसूरत होने के लिए क्या खाना पड़ता है और रिप्लाइ करते हुए तला अंजम कहते हैं पाकिस्तान तो आप इस सारे के बारे में क्या कहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में लाजबी पताईएगा आगे हम बात क कर रहती हैं इफ्तखार एहमद के बारे में तो आज यू नो कि सिंध प्रिमेर लीग चल रही है तो हाली में होने वाले मैच कराची वरसी लाटकाना के दुरान इफ्तखार एहमद और असाज़ शफीक के दिरमयान मुह मारी हो जाती है तो आफ्टखार एहमद ने एक अप क्रिकट तो आप लोग इस अपोली जी के बारे में क्या कहते हैं जो कि एक सीनियर प्लेयर की तरफ से आ रही है मुझे कॉमेंट सेक्शन में लाजमी बताईएगा एनिमे नियूज में हम बात कर लेते हैं या ता गारासू के बारे में उसका न्यू ट्रेलर जी वो आ चुक